अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel cook with Hani. आज मैं आपसे Muskmelon milkshake बनाने जा रही हूँ। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पीसेस करके रख लिया है। मैंने दो Muskmelon लिए हैं, इसके मैंने बीज निकाल के इसको छोटे छोटे पीस कर लिए हैं। अब मैं जार में डाल रही हूँ। मैं आधा आधा करके पीसूँगी। अगर एक ही बार डाल देंगे तो वो ओवरफ्लो हो जाएगा, इसीलिए। अब मैं इसमें शुगर ऐड करूँगी वन टेबल स्पून जितना। अब मैं यहाँ पे मिल्क डालूँगी। यहाँ पे मैं हाफ कप डाल रही हूँ। ये जो हमने आधा रखा है बचा के, वो बाद में हम इसको पीस लेंगे। अब मैं आइस क्यूब्स ऐड कर रही हूँ, टू क्यूब्स। अगर आप पीसने के बाद डालना चाहते हैं तो आप बाद भी डाल सकते हैं, मगर मैं अब डाल रही हूँ इसको। अब हम इसको मिक्सर में अच्छी तरह से पीस लेंगे। अब देख सकते हैं इसको अच्छी तरह से मैंने पीस लिया है। अब हम ग्लास में निकाल लेंगे। अब इसी तरह हम जो आधा हमने बचा कर रख लिया था, अब वो भी हम मिक्सर में पीस लेंगे। अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे और मिल्क ऐड करेंगे। अब अब इसको अच्छी तरह से हम पीस लेंगे। आप दो Muskmelon में दो ग्लास आसानी से बना सकते हैं। एक Muskmelon में एक ग्लास आप आसानी से बनाकर पी सकते हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से बन के रेडी हुआ है। आप मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा। अब रमज़ान आ रहा है तो अब इफ्तारी में इसको बनाकर पी सकते हैं। तो मेरा वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।